दोस्तों, आज मैं आपको सूजी का वेजिटेबल ढोकला बनाना बताऊँगी। इस ढोकले को बनाने के लिए मैंने ना ही कुकर का यूज़ किया है, ना ही केक टिन का यूज़ किया है। मैंने यहाँ पर हम घर में जो कटोरा यूज़ करते हैं, उस कटोरे का यूज़ करके एकदम स्पॉन्जी वेजिटेबल ढोकला बनाना बताया है। बहुत आसान सी रेसिपी है दोस्तों और सबको बहुत पसंद आती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं हम सूजी के वेजिटेबल ढोकले को। सूजी का वेजिटेबल ढोकला बनाने के लिए एक बाउल में डालेंगे दो कप बारीक वाली सूजी और साथ ही साथ डालेंगे हम यहाँ पर आधा कप दही और डालेंगे आधा चम्मच नमक। और इन तीनों चीज़ों को हम अच्छे से मिला देंगे। तीनों चीज़ें यहाँ पर हमारी अच्छे से मिल गई हैं तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। तो ये मैंने डाल दिया एक कप पानी और पानी को हम सूजी में अच्छे से मिलाएँगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं जो बैटर अभी थिक है तो एक कप पानी मैंने यहाँ पर और डाला है और पानी डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हमें यहाँ पर इस सूजी को लगभग 10 मिनट के लिए फूलने के लिए छोड़ देना है। तो मिलते हैं आपसे 10 मिनट के बाद। 10 मिनट हो गए हैं दोस्तों, सूजी यहाँ पर हमारी फूल गई है। ये देखिए, फूलने के बाद एकदम थिक हो गई है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, थोड़ी सी मटर, थोड़े से corn, थोड़ी सी कटी हुई शिमला मिर्च, थोड़ी सी कटी हुई बारीक प्याज, थोड़े से बारीक कटे हुए टमाटर और डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और साथ ही साथ डालेंगे एक चम्मच जीरा और साथ ही साथ डालेंगे एक चम्मच राई और डालेंगे हम आधा चम्मच नमक। नमक थोड़ा ध्यान रख के डालें क्योंकि हमने शुरुआत में जब सूजी का बैटर तैयार किया था तब भी नमक डाला था। और अब हम डालेंगे यहाँ पर आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और लाल मिर्च को करेंगे हम अच्छे से मिक्स। तो दोस्तों ये हो गया है हमारा सूजी का बैटर बनके तैयार। इस बैटर को रख देंगे हम साइड में और चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। नेक्स्ट प्रोसेस में हमें तैयार करना है स्टीमर। तो स्टीमर के लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ा सा लिया है पतीला और पतीले में डाला है एक गिलास पानी। गैस को करेंगे हम ऑन। मेरे पास यहाँ पर इस तरीके का ये स्टैंड है, इस स्टैंड को भी हम पतीले के अंदर रख देंगे। और अगर आपके पास स्टैंड ना हो तो आप तीन चम्मच का भी स्टैंड बना सकते हैं। पतीले को कर देंगे हम कवर और रख देंगे पानी को उबलने के लिए। और जब तक पानी उबल रहा है चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। और नेक्स्ट प्रोसेस में मैं यहाँ पर ढोकला बनाने के लिए स्टील का कटोरा यूज़ कर रही हूँ। तो कटोरे को हम एक चम्मच घी से अच्छे से ग्रीस करेंगे। ग्रीस करने से ढोकला आसानी से निकल आएगा और चिपकेगा नहीं। और अब हम तैयार किए हुए बैटर में डालेंगे लगभग आधा चम्मच इनो। इनो डालने से ढोकला एकदम स्पॉन्जी और फूला फूला बनता है। तो ये मैंने यहाँ पर लिया है आधा चम्मच इनो और इनो को डाल देंगे हम तैयार किए हुए पेस्ट में। जैसे ही इनो मिक्स हो जाएगा तो हमें इस मिक्सचर को तैयार किए हुए बाउल में ट्रांसफ़र कर देना है। इसको हमें रेस्ट नहीं कराना है। तो ये देखिए इनो यहाँ पर मिल गया है और अब हम इस बैटर को डाल देंगे अपने ग्रीस किए हुए कटोरे में।
तो मैं ऊपर से इसको फ्लैट कर दूँगी, जिससे कि जो ऊपर की सतह है एकदम फ्लैट हो जाएगी। आप चाहे तो कटोरे को इस तरीके से टैप करके भी सतह को फ्लैट कर सकते हैं। और अब हम इस कटोरे को रख देंगे स्टीमर में और पतीले को करेंगे हम कवर और गैस का फ्लेम करेंगे एकदम लो। लो फ्लेम पे ढोकले को लगभग 20 मिनट तक हम पकने के लिए छोड़ देंगे। ढोकला आप कोई भी बनाएं, सूजी का या बेसन का, ढोकले का आइडियल टाइम होता है पकने का 20 मिनट। 20 मिनट में ढोकला पक के तैयार हो जाता है। तो 20 मिनट हो गए हैं, तो चलिए हम ढोकले को चेक कर लेते हैं। चेक करने के लिए चाकू को इस तरीके से ढोकले के बीच में डालें और निकालें। ये देखिए, चाकू यहाँ पर एकदम साफ निकला है, इसका मतलब है ढोकला बनके तैयार हो गया है। तो ये मैंने ढोकले को कर लिया था रूम टेम्परेचर पे ठंडा और अब एक चाकू की मदद से इसके साइड्स को हम क्लीन करेंगे और क्लीन करते हुए ढोकले को निकालेंगे हम बाउल से बाहर। तो कटोरे के ऊपर एक प्लेट रखते हुए इसको हमें हल्के हाथों से टैप करना है, जिससे कि ढोकला हमारा आसानी से बाहर निकल आएगा। ये देखिए, ये हो गया है बहुत ही मज़ेदार सूजी का ढोकला बनके तैयार। और आप यहाँ देख सकते हैं एकदम केक की तरह लग रहा है और काफ़ी स्पॉन्जी भी है। दोनों साइड से इसका टेक्सचर देखिए बहुत ही बढ़िया आ गया है। तो चलिए अब हम ढोकले को काट लेते हैं। तो मैं यहाँ पर चाकू की मदद से ढोकले के कर रही हूँ चार पीस। आप अपने मन के मुताबिक पीस कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, कितनी आसानी से ढोकला यहाँ पर कट रहा है और काफ़ी स्पॉन्जी बना है। और आप यहाँ पर इसके अंदर सब्जियाँ देख सकते हैं कितने अच्छे से दिख रही हैं और एकदम कलरफुल ढोकला हुआ है बनके तैयार। इस ढोकले को आप सांभर के साथ, चटनी के साथ खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। ये देखिए दोस्तों, एकदम स्पॉन्जी और जालीदार सब्जी का ढोकला यहाँ पर हुआ है बनके तैयार। अगर आपके बच्चे सब्जी नहीं खाते हैं तो उनको आप इस ढोकले को ज़रूर खिलाएं, आपके बच्चे इस ढोकले को चाव से खाएंगे। तो दोस्तों देखा आपने, ये जो सूजी का वेजिटेबल ढोकला है कितना स्पॉन्जी बना है। इस ढोकले को आप चटनी के साथ, सांभर के साथ खा सकते हैं। ये जो ढोकला खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। तो आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करें और अपना एक कमेंट कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर शेयर करें। जुड़े रहिए आप मेरे साथ, मैं ऐसी नई नई रेसिपी लाऊंगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।
इतने रहने दो कुछ रहेगा।